नमस्कार, Shree Ayurveda में आप सभी का स्वागत है। आइए सौंफ के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। दोस्तों, आमतौर पर सौंफ का उपयोग माउथ फ्रेशनर के रूप में किया जाता है। इसके अलावा हमारे किचन में भी सौंफ का उपयोग मसाले के रूप में किया जाता है, जिससे कि हमारा भोजन स्वादिष्ट बने। क्या आप जानते हैं कि आपके किचन की यह छोटी सी चीज़ आपको सेहतमंद बनाने के लिए कितनी मददगार है? अगर नहीं जानते हैं तो आइए जानते हैं। दोस्तों, सौंफ पाचन संबंधी समस्याओं से लेकर आंखों की रोशनी बढ़ाने, वजन कम करने और अन्य शारीरिक समस्याओं से छुटकारा दिलाने में मददगार है। अब आइए सौंफ खाने के फ़ायदे को एक एक करके जानते हैं कि किन किन बीमारियों में सौंफ फ़ायदेमंद है और इसका इस्तेमाल कैसे करना है। दोस्तों, पाचन के लिए सौंफ के फ़ायदे। दरअसल सौंफ में ढेर सारा फाइबर होता है। जब भी हम खाना खाते हैं तो ये खाने को जल्दी पचा देता है। अगर आपका खाना अच्छे से पच जाए तो यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आपका खाना अच्छे से पच जाए तो उसमें मौजूद न्यूट्रिशन को हमारी बॉडी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेती है और हमें ताकत और एनर्जी का एहसास होता है और हमें अलग से कोई भी ताकत का सप्लीमेंट नहीं लेना पड़ेगा और हमारी पूरी बॉडी ढेर सारी बीमारियों से बच जाएगी, जैसे शुगर, हार्ट, एनीमिया, बालों का झड़ना, अर्थराइटिस, गैस और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनसे आप बच जाएंगे। इसलिए आप खाना खाने के बाद एक चम्मच सौंफ ज़रूर खाएं। इसके अलावा यदि आपके आंखों की रोशनी कमज़ोर होती जा रही है, आपको मोटे-मोटे चश्मे लग रहे हैं, आपकी बढ़ती उम्र के कारण आपको आंखों में प्रॉब्लम हो रही है, आपके आंखों में जलन, खुजली और आंखों से पानी आता है, तो सौंफ आपकी इस समस्या से छुटकारा दिला सकता है। तो आइए जानते हैं कि आंखों की समस्या होने पर सौंफ का किस प्रकार प्रयोग करना है। इसके लिए आपको एक ग्राम सौंफ, एक ग्राम मिश्री लेनी है और साथ में एक बादाम लेना है और इन सबको अच्छे से कूट कर गुनगुने जल से सुबह व शाम उपयोग करना है। ये आपके आंखों के रोग के लिए बहुत ही बेस्ट औषधि है। चलिए जानते हैं अगले बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, सौंफ मोटापे को कम करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया घरेलू उपाय है। अगर आपका बेली फैट बढ़ रहा है, पेट बाहर निकलता आ रहा है और आप मोटापे की समस्या से परेशान हैं तो सौंफ आपके लिए एक बेहतर औषधि का काम कर सकती है, क्योंकि सौंफ में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जिसके कारण यह बढ़ते वजन को नियंत्रित करने में भी लाभदायक है। दोस्तों, सौंफ शरीर में अतिरिक्त वसा बनने से भी रोकती है। अगर आपको अपना मोटापा घटाना है तो आप एक गिलास गुनगुने जल में एक चम्मच सौंफ का पाउडर, एक चम्मच शहद और कुछ बूंदें नींबू के रस की डालकर सुबह खाली पेट पिएं। इससे आपकी इस समस्या से छुटकारा मिल सकता है। दोस्तों, सौंफ सांसों की दुर्गंध को दूर कर सकता है। पुराने समय से ही सौंफ का उपयोग माउथ फ्रेशनर के तौर पर किया जाता आ रहा है। यह सांसों को ताजगी देने के साथ साथ मुंह की दुर्गंध को भी दूर करती है। इसके लिए आपको सौंफ के कुछ दाने को चबाना है। दोस्तों, सौंफ को चबाने से मुंह में लार अधिक मात्रा में बनता है, जो बैक्टीरिया की समस्या को दूर करने में मददगार है और यह मुंह को संक्रमणों से भी बचाता है। इसके अलावा यदि आपके बाल झड़ते हैं तो आप खाना खाने के बाद ज़रा सा सौंफ खाएं। सौंफ में वो सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो हमारे बालों के सेहत के लिए ज़रूरी हैं। सौंफ में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबियल जैसे गुण बालों की विभिन्न समस्याओं से भी छुटकारा दिला सकते हैं। बालों में डैंड्रफ, सिर में खुजली और बालों का गिरना, इन सारी समस्याओं से निजात मिल सकता है। दोस्तों, सौंफ को चबाकर खाने से हमारे ब्लड का सर्कुलेशन भी इम्प्रूव होता है, जिससे हमारे बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और बालों की उम्र लंबी हो जाती है, जिससे आपके बाल बेहद सुंदर चमकते हुए नजर आएंगे। लगातार एक महीना खाना खाने के बाद यदि आप सौंफ खाते हैं तो आपके बालों का झड़ना एक महीने में ही रुक सकता है और आपके बाल लंबे व घने बन सकते हैं। जो लोग जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान हैं, वह लोग भी खाना खाने के बाद सौंफ ज़रूर खाएं। अगर आप खाना खाने के बाद ज़रा सा सौंफ खाते हैं तो आपका भोजन अच्छे से डाइजेस्ट होता है और आपको गैस की समस्या नहीं होती है। सौंफ हमारे बॉडी में गैस की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करती है। अगर आपके पेट में ज़्यादा गैस बनती है तो सौंफ आपकी गैस की इस समस्या से छुटकारा दिला सकता है और गैस ही हमारी बॉडी में दर्द का एक बड़ा कारण है। इसलिए दोस्तों, जब आप सौंफ खाते हैं तो इससे आपका वात दोष दूर होता है और आपके घुटनों का दर्द भी ठीक होने लगता है। अगर आपको गैस बनती है और आपके जोड़ों में दर्द, जैसे घुटनों का दर्द, कंधों का दर्द, कमर में दर्द होता है, तो आप खाना खाने के बाद लगातार एक महीना तक सौंफ खाकर देख लीजिए, आपको ज़रूर लाभ मिलेगा और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो अगर आपके जोड़ों में दर्द होता है तो आप सौंफ ज़रूर खाएं और इस रोग से छुटकारा पाएं। इतना ही नहीं दोस्तों, सौंफ कैंसर जैसी घातक बीमारी को भी ख़त्म कर सकती है, क्योंकि सौंफ में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट और एंटी कार्सिनोजेनिक गुण पाए जाते हैं और यह हमारे बॉडी में फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करती है।
और हमारे बॉडी को कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचाती है। आगे सौंफ के अगले फ़ायदे के बारे में जानते हैं। दोस्तों, सौंफ हमारे बॉडी की इम्यूनिटी को मजबूत करती है। आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ लोग ज़रा सा बारिश में भीग जाएं या हल्का सा मौसम चेंज हो जाए तो वह लोग बीमार पड़ने लगते हैं। उनको सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां पकड़ने लगती हैं, जो हमारे कमज़ोर इम्यूनिटी के कारण हमें होती हैं। इसलिए अगर आप अपनी कमज़ोर इम्यूनिटी को मजबूत करना चाहते हैं तो सौंफ का इस्तेमाल ज़रूर करें। यहाँ तक सौंफ डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी एक उत्तम औषधि है। इसलिए आप अपने डाइट में सौंफ को ज़रूर शामिल करें और खाना खाने के बाद सौंफ ज़रूर खाएं और अपनी शुगर लेवल को नॉर्मल बनाएं, क्योंकि जब आप खाना खाने के बाद सौंफ का इस्तेमाल करते हैं तो आपका पैंक्रियाज ज़्यादा इंसुलिन को प्रोड्यूस करेगा, जिससे आपका शुगर लेवल बैलेंस रहेगा और जो शुगर है वो तेज़ी से एनर्जी में कन्वर्ट होने लगेगी। इसके अलावा दोस्तों, जो लोग कब्ज की समस्या से परेशान हैं वह लोग अपने डाइट में सौंफ को ज़रूर शामिल करें, क्योंकि हमारे अनियमित दिनचर्या और खान पान के कारण कब्ज की समस्या आम बात हो गई है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर सौंफ कब्ज से छुटकारा दिलाने में मदद कर सकती है। इसके अलावा दोस्तों, सौंफ में फाइबर भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में लाभदायक होता है। फाइबर कोलेस्ट्रॉल को खून में मिलने से रोकता है और इस प्रकार दिल की बीमारी से भी बचा जा सकता है। सौंफ कफ जैसी समस्या से भी निजात दिलाता है। सौंफ में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो गले में कफ जैसी समस्या से छुटकारा दिला सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, सौंफ रक्तचाप को नियंत्रित करने का काम करता है। सौंफ में मौजूद पोटेशियम खून में सोडियम की मात्रा को नियंत्रित करता है और ब्लड प्रेशर की समस्या से राहत दिलाता है। इतना ही नहीं, सौंफ में अनेक गुण होने के कारण यह अच्छी नींद लाने में मददगार है। जो लोग नींद की समस्या से परेशान हैं वह सौंफ का इस्तेमाल जरूर करें। इसके अलावा सौंफ त्वचा को निखारने का कार्य भी करता है, क्योंकि सौंफ में एंटी इंफ्लामेटरी, एंटी माइक्रोबियल और एंटी एलर्जिक गुण पाए जाते हैं, जो त्वचा की सुंदरता को बनाए रखने में मददगार साबित हो सकती है। इसके साथ आप सौंफ और पानी का भाप भी सेक सकते हैं और सुंदर व कांतिवान त्वचा तथा झुर्रियों से मुक्त त्वचा पा सकते हैं। यदि आप सौंफ का इस्तेमाल रोज़ाना खाना खाने के बाद करते हैं तो आपके बॉडी में कभी भी खून की कमी नहीं होती है, क्योंकि सौंफ में आयरन पाया जाता है। और इतना ही नहीं, ये हमारे भोजन को अच्छे से डाइजेस्ट करने में भी मदद करता है।
जिससे हमारे शरीर में खून की कमी नहीं होने पाती है। अगर आप अपने मेमोरी पावर को बढ़ाना चाहते हैं तो आप सौंफ ज़रूर खाएं, इससे आपकी मेमोरी पावर बढ़ेगी। इसलिए आप अपने डेली रूटीन में सौंफ का इस्तेमाल ज़रूर करें और एक खुशहाल व निरोगी जीवन जिएं। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।